अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। Welcome to our YouTube channel Mama's Kitchen and Tips. आज हम बना रहे हैं kerrikamurabba, kerrikikhatimethichutni जो बहुत ही मज़ेदार बनती है। kerrikamurabba बनाने के लिए हमने वन के जी कैरी ली है। सबसे पहले कैरी को वॉश करेंगे। वॉश करने के लिए एक बाउल लेंगे, उसमें दो ग्लास पानी डालेंगे। हाफ़ कप हमने इसमें सिरका ऐड किया है। कैरी को सिरके वाले पानी में डालेंगे और पाँच मिनट के लिए डिप रहने देंगे। फिर हम इसको सिरके वाले पानी से हर एक कैरी को वॉश करेंगे। कैरी कम है या ज़्यादा, आप सिरके और पानी की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कैरी को सिरके वाले पानी से अच्छी तरह वॉश करने के बाद किसी भी साफ़ कपड़े से हम ड्राई करेंगे। मुरब्बा बनाना, चटनी बनाना या अचार बनाना कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, ये बहुत आसानी से बन जाते हैं, लेकिन इनकी सफाई बहुत ज़रूरी है। इसे साफ़ कपड़े से अच्छी तरह ड्राई करेंगे। हर कैरी को अच्छी तरह ड्राई करने के बाद अब हम इसके कवर रिमूव करेंगे। इसके बाद हम इसे स्लाइसेस में कट करेंगे। आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। अक्सर लोग इसकी गुठलियों को भी मुरब्बे में ऐड करते हैं। आपकी मर्ज़ी है आप गुठलियाँ ऐड करना चाहते हैं या नहीं। यहाँ हम गुठलियों को ऐड नहीं करेंगे, हम इन्हें रिमूव कर देंगे। यहाँ पर हमने सब कैरीज़ को स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब हम मुरब्बा बनाना तैयार करते हैं। सबसे पहले हम फ्लेम को ऑन करेंगे, उस पर एक बर्तन रखेंगे। कैरी को पानी में डालेंगे और इसे सेवेंटी टू एट्टी परसेंट कुक होने के लिए रख देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा इसे फाइव टू सिक्स मिनट्स के लिए हम पकाएंगे। कैरी को बॉईल करेंगे। बॉईल करने से इसका तुर्शपन कम हो जाता है। ये सेवेंटी टू एट्टी परसेंट tender हो चुकी है। अब हम इसे चेक करेंगे। कैरी को छान लेंगे और इसे ड्राई होने देंगे। अब हम मुरब्बा बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई लेंगे, इसमें वन कप चीनी जाएगी, वन एंड हाफ कप इसमें पानी डालेंगे। चीनी को पकने के लिए रख देंगे। जब तक इसका शीरा तैयार होता है तब तक ये पकता रहेगा। इसको मिक्स करेंगे और पकने देंगे। कैरी ड्राई होनी चाहिए। अगर कैरी अच्छी तरह से ड्राई नहीं होगी तो मुरब्बा ज़्यादा टाइम के लिए सेव नहीं हो सकता। चीनी अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो चुकी है, इसको हम मिक्स करेंगे। अब हम इसमें कैरीज डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे।
अब इसमें हाफ़ टी स्पून कलौंजी डालेंगे, हाफ़ टी स्पून ब्लैक सॉल्ट डालेंगे, हाफ़ टी स्पून वाइट सॉल्ट डालेंगे और इसमें वन टेबल स्पून सिरका डालेंगे। इसमें सिरका एज अ प्रिजर्व वर्क करेगा। आप इसे फोर टू फाइव मंथ्स के लिए इजीली स्टोर कर सकते हैं। इसमें फूड कलर ऐड करेंगे। फूड कलर ऐड करने से कलर बहुत ही प्यारा आता है। इसे स्लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट्स के लिए कुक किया है, इतना कि जो कैरी में कसर है वो ख़त्म हो जाए और ये अच्छी तरह से टेंडर हो जाए। अब हमने चेक करना है कि ये अच्छे से पक गया है कि नहीं। इसमें हम ऐसे लाइन बनाएंगे, अगर ये दोनों साइड्स आपस में नहीं मिल रही तो इसका मतलब कि ये कंप्लीट प्रिपेयर है। ये तैयार हो चुका है। अब हम इसे प्लेट में निकालेंगे। Aamkamurabba तैयार हो चुका है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक इजीली पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।